Anita Sharma स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आज मैं बताने वाली हूँ कि ये खूबसूरत सा थालपोश कैसे बनाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट करते हैं। तो ये धागा लेंगे हम और इस तरह से उंगलियों पर घुमाएँगे और पीछे की तरफ ले जाएँगे। अब हम किरोसिया लेंगे, नीचे से निकालेंगे और पीछे वाले धागे को हम आगे ले लेंगे। तो ये हमारी मैजिक रिंग बन जाएगी। अब इसको हम यहाँ लॉक कर देंगे। अब तीन की चैन बनाएँगे हम, एक दो तीन, तीन की चैन बनाई और इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये धागा घुमाया हमने और इस तरह से लिया, मैजिक रिंग में से वापस लिया, दो में से निकाला और फिर दो में से निकाला, फिर डबल क्रोशिया बनाएँगे, धागा घुमाएँगे, मैजिक रिंग में से वापस लेंगे, दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे। इस तरह से हमको ये चौबीस डबल क्रोशिया बनाने हैं, ट्वेंटी फोर। हमने ट्वेंटी फोर डबल क्रोशिया बना लिया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए एक दो तीन, तीसरी चैन में हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे इस तरह से। अब एक बार इस चैन के ऊपर हम डबल स्लिप स्टिच करेंगे। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बनाई, धागा घुमाया और ये जो डबल क्रोशिया है हमारा, इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये दो में से निकालेंगे और ये दो हम क्रोशिया पे रखेंगे। अब हम धागा घुमाएंगे और फिर नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। अब हम तीनों में से एक साथ निकाल देंगे। अब हम इसके ऊपर चार की चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार की चैन बनाई और धागा घुमाया और अगले वाले में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इसी के ऊपर। दो में से निकाला, दो हम क्रोशिया पर रखेंगे, फिर अगले वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे। और अगले वाले में इसके ऊपर दो में से निकालेंगे। अब इन चारों में से हम एक साथ निकाल देंगे और इसके ऊपर चार की चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार की चेन बनाई, धागा घुमाया और नेक्स्ट वाले के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे दो में से निकालेंगे, दो किरोसिया पर रखेंगे, फिर धागा घुमाएँगे, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर अगले के ऊपर बनाएँगे, दो में से निकाल देंगे, एक बार और बनाएँगे, चारों में से निकाल देंगे। इस तरह से हम चार की चैन बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। हमने तीन तीन डबल क्रोशिया बनाए और बीच में चार की चैन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। अब हम लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए ये जो हमारे बने हुए हैं, इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। इधर एक बार इस जाली में हम स्लिप स्टिच करेंगे और इसके ऊपर हम चैन बनाएँगे। एक, दो, तीन। तीन की चैन बनाई, धागा घुमाया और इस जाली में ही हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमने पांच डबल क्रोशिया बनाए और एक हमारी चैन है, छः हो गए। अब हम तीन की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन। ये हमारी तीन की चैन हो गई और नेक्स्ट जाली में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये हमने छः डबल क्रोशिया बनाए इसमें और तीन की चैन बनाएंगे और नेक्स्ट में इसी तरह से छः डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसी तरह से हम अपनी रो कंप्लीट करेंगे। रो वन की हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए एक, दो, तीन, तीसरी चैन में हम इसको स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। अब हम इसके ऊपर तीन की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन की चैन बनाई और ये जो इसी के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे। तो ये हमारी एक चैन और एक डबल क्रोशिया दो हो जाएंगे। अब धागा घुमाएंगे और अगले डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागा घुमाएंगे, अगले के ऊपर बनाएंगे हम फिर धागा घुमाएंगे। इसी तरह से हर डबल क्रोशिया के ऊपर हमको डबल क्रोशिया बनाना है। और ये जो लास्ट वाला है इसके ऊपर हम दो बनाएंगे, दो बार बनाएंगे डबल क्रोशिया, एक और ये दूसरा भी इसी में दो। तो ये हमारे तीन, तीन दो छः, दो आठ, आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे हम इसमें। और फिर दो की चेन बनाएंगे, एक दो, और फिर अगले वाले पे इस पे दो बार बनाना है हमें डबल क्रोशिया, एक और दूसरा भी इसी पे। इस तरह से हर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाना है और लास्ट के ऊपर, लास्ट वाले के ऊपर दो बनाने हैं, आगे भी दो और पीछे भी दो, और बीच में एक एक डबल क्रोशिया और दो की चेन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए एक दो तीन, ये तीसरी चेन में हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। अब हम इसके ऊपर तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई, धागा घुमाया और इसी में बनाएंगे हम डबल क्रोशिया। दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे, धागा घुमाएंगे, अगले वाले के ऊपर बनाएंगे। इस तरह से धागा घुमाएंगे, अगले वाले के ऊपर बनाएंगे, अगले के ऊपर। इसी तरह से हर डबल क्रोशिया के ऊपर हमें डबल क्रोशिया बनाना है। और इसके ऊपर हम दो बार बनाएंगे, एक और ये दो। इसके ऊपर हमने दो बनाए और लास्ट में दो बनाएंगे, बीच में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसमें तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बना के और ये जो फर्स्ट वाला है इसके ऊपर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक और दूसरा भी इसी में दो, और अब हम एक एक बार बनाएंगे और लास्ट में दो बार बनाएंगे। इसी तरह से अपनी रो हम कंप्लीट करेंगे। रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको लॉक करेंगे, इस चैन में ही हम लॉक करेंगे स्लिप स्टिच के साथ। तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बनाई और हम अगले वाले डबल क्रोशिया पर डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। अब अगले वाले पर, अगले वाले पे बनाएंगे। इसी तरह से हर डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले हम दो बार बना रहे थे, अब हमें एक ही बार बनाना है। इस तरह से नीचे भी हमारे दस आ रहे हैं, ऊपर भी हमारे दस हैं। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बना के इस डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे हम अगले वाले के ऊपर। इस तरह से हमें हर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाना है और तीन की चैन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए इसके ऊपर ही करेंगे हम एक दो तीन, स्लिप स्टिच के साथ करेंगे। अब तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बनाने के बाद धागा घुमाएंगे और अगले वाले डबल क्रोशिया पे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागा घुमाएंगे, अगले वाले पे बनाएंगे। इसी तरह से हर डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अगले वाले पे। इसी तरह से राउंड हम कंप्लीट करेंगे।
ये हमारे इस पे भी दस डबल क्रोशिया हैं, इसमें भी हमारे दस थे, इसमें भी दस हैं और इस पे भी दस हैं। और यहाँ हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, और धागा घुमाएंगे और फिर इसके ऊपर बनाएंगे। इसी तरह से हम हर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे और अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम इसको लॉक करेंगे। ये जो चेन जा रही है हमारी, इसके ऊपर हम लॉक करेंगे स्लिप। अब ये जो डबल क्रोशिया है हमारा, इस पे भी हम स्लिप स्टिच करेंगे। अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई और ये जो डबल क्रोशिया है अगले वाला, इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। एक दो हमारे इधर हो गए, तीसरे पे हमारा डबल क्रोशिया बन गया है। अब अगले वाले पे बनाएंगे, धागा घुमाएंगे अगले वाले पे। इसी तरह से हम हर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने आठ डबल क्रोशिया बनाए, तीन छः दो आठ, इसके ऊपर नहीं बनाना है। अब हमें दो की चेन बनानी है, एक दो, दो की चेन बनाने के बाद धागा घुमाएंगे और इस जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर दो की चेन, एक दो, दो की चेन बना लिए, धागा घुमाएंगे और ये जो डबल क्रोशिया बने हुए हैं इनके बीच में हमें डबल क्रोशिया बनाना है। अगले के ऊपर, अब ये अगले के ऊपर, इस तरह से हमें इसमें आठ डबल क्रोशिया बनाने हैं और बीच में यहाँ इस तरह से दो की चैन, तीन डबल क्रोशिया और फिर दो की चैन और फिर इसके बीच में बनाना है। इसी तरह से हमें अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये रो हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए ये जो हमारी चैन जा रही है इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच करेंगे।
और अगले वाले ये डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर भी हम स्लिप स्टिच करेंगे। और अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन। और अगले वाले डबल क्रोशिया पे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अगले वाले पे, अगले वाले पे इसी तरह से हम जो डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। इसमें हमारे छः डबल क्रोशिया आएंगे। और अब हम दो की चेन बनाएंगे, तीन की, एक, दो, तीन, तीन की चेन बनाई और इस जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। और हम फिर तीन की चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागा घुमाएंगे, अगली जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन। और फिर तीन की चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन की चेन बना के धागा घुमाएंगे और ये जो डबल क्रोशिया बने हुए हैं इसके बीच में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हम ये छह डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन की चेन, तीन डबल क्रोशिया, तीन की चेन, तीन डबल क्रोशिया और फिर तीन की चेन और फिर यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। इसी तरह से हम अपनी रो कंप्लीट कर लेंगे। रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए ये जो हमारी चेन जा रही है इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच करेंगे और एक इस डबल क्रोशिया के ऊपर भी हम स्लिप स्टिच करेंगे। अब इसके ऊपर हम तीन की चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन की चेन बनाई, धागा घुमाया और अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से धागा घुमाएंगे, अगले के ऊपर बनाएंगे धागा घुमाएंगे, अगले के ऊपर बनाएंगे। इस तरह से हमारे चार डबल क्रोशिया बनेंगे। और अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बना के इसमें तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे जाली में। एक दो तीन, फिर तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और नेक्स्ट वाली जाली में तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन बार, एक दो तीन। अब तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और आगे वाली जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, और तीन की चेन, एक दो तीन। धागा घुमाएंगे और इनके बीच में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। ये हमारे चार डबल क्रोशिया बने। तीन की चेन बनाई है, तीन डबल क्रोशिया जाली में, फिर तीन की चेन, फिर तीन डबल क्रोशिया, फिर तीन की चेन, फिर तीन डबल क्रोशिया, और फिर तीन की चेन, और इनके बीच में हमने डबल क्रोशिया बनाया है। यहाँ हमारे चार डबल क्रोशिया आएंगे और इसी तरह से हम अपनी रो कंप्लीट करेंगे। ये रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब ये जो हमारी चेन जा रही है इसी पे हम लॉक करेंगे, एक दो तीन, स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे और एक स्लिप स्टिच और हम इस अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर करेंगे इस तरह से। अब हम इसके ऊपर तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और धागा घुमाएंगे और अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई, धागा घुमाया और इस जाली में तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन। अब इसके ऊपर हम तीन की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन। नेक्स्ट जाली में तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन की चैन, एक, दो, तीन। अगली जाली में डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। तीन की चैन, एक, दो, तीन। अगली जाली में एक, दो, तीन। तीन की चैन, एक, दो, तीन। और ये जो हमारे डबल क्रोशिया हैं, इनके बीच में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, अगली में दो, और फिर तीन की चैन, एक, दो, तीन। और जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। ये हमारी एक, दो, तीन, चार और ये पांच जाली बन गई है हमारी, और ये दो डबल क्रोशिया हैं। इसी तरह से हम बीच में तीन की चैन बना के अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब हम लॉक करने के लिए ये जो हमारी चैन जा रही है इसी के ऊपर हम लॉक करेंगे स्लिप स्टिच के साथ। ये हमने लॉक कर दिया। अब एक बार स्लिप स्टिच हम इस जाली में लेंगे इस तरह से और तीन की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन की चैन बनाई और इसी जाली में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो। अब हम तीन की चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन। ये हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाए, एक हमारी चैन हो गई तो ये तीन डबल क्रोशिया हो गए। अब हम तीन की चैन बनाई है और अगली जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। इसी तरह से अब हम तीन की चेन बना के और हर जाली में तीन तीन क्रोशिया बनाएंगे और इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। रो बन के हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसे आगे बनाते हैं। ये रो हमारी यहाँ कंप्लीट हो गई थी और हमने इसी सेम तरीके से यहाँ तक इसे बना दिया है। यहाँ हमारी पूरी हो गई, यहाँ तक बनाया है। अब हम आगे बनाते हैं। अब हम जो ये इसके ऊपर ये पत्ती बनी हुई है, इसके ऊपर जो जाली है, इसमें हम दो बार घुमाएंगे, एक दो, दो बार घुमा के और इस जाली में हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से निकाला, दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे। अब फिर दो बार घुमाएंगे, फिर इसी जाली में बनाएंगे हम ट्रिपल क्रोशिया, दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे, फिर घुमाएंगे दो बार, फिर इसी में बनाना है, दो में से, फिर दो में से और फिर दो में से। ये हमारे तीन हो गए, हमें पांच बनाने हैं। तो फिर धागा घुमाया दो बार, फिर इसी में बनाएंगे हम, दो में से निकालेंगे, दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे। एक बार और इसी तरह बनाएंगे, एक बार, दो बार और इसी में बनाएंगे हम, दो में से, दो में से और ये फिर दो में से। अब हम इसमें तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई, धागा घुमाया और इस जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन। इसी तरह से हम इनमें तीन तीन की चेन और तीन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसके ऊपर आके हम पांच बार ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, जैसे ये बनाया है। और इसी तरह से हम अपनी रो कंप्लीट करेंगे। राउंड हमारा पूरा हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब हम लॉक कर देते हैं। ये जो हमारी तीन की चेन है इसी पे हम लॉक करेंगे इसको स्लिप स्टिच के साथ। अब एक स्लिप स्टिच और इसमें बनाएंगे। अब एक जाली में स्लिप स्टिच बनाएंगे। अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की हमने चेन बनाई और इसी में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे।
दो हो गए हमारे और ये तीन हो गए। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बना के और हम इसमें और इसमें दो बार और हम तीन तीन डबल क्रोशिया बना लेते हैं। अब हमने ये तीन जालियों में तीन तीन डबल क्रोशिया बना लिए और तीन की चैन। अब हम इसमें चार की चैन बनाइए और इसके ऊपर बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया। तो एक बार धागा लपेटा, दो बार लपेटा और ये जो हमारा ट्रिपल क्रोशिया बना हुआ है हम इसी के ऊपर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो में से निकाला, फिर दो में से निकाला और ये फिर दो में से निकाला। अब एक बार फिर लपेटेंगे, दो बार लपेटा और इसी में बनाएंगे हम दूसरा भी। दो में से निकाला, दो में से निकाला और फिर दो में से निकाला। अब हम दो की चेन बनाएंगे, एक और दो, दो की चेन बनाई, दो बार धागा लपेटा और अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो में से निकाला, दो में से निकाला और फिर दो में से निकाला। एक बार और बनाएंगे, दो बार लपेटा और इसी में बनाएंगे हम। दो में से निकाला, दो में से और फिर दो में से। अब फिर हम दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बना के अगले दो में से निकाला, फिर दो में से और फिर दो में से, दो बार लपेटेंगे, फिर इसी में बनाएंगे हम दो में से, फिर दो में से और फिर दो में से, दो की चेन, एक दो, और ये फिर दो बार घुमाएंगे धागा और अगले वाले ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे हम। दो में से निकाल दिया, दो में से निकाल दिया और फिर दो में से निकाल दिया, फिर दो बार लपेटेंगे, फिर इसी में बनाएंगे, दो में से, फिर दो में से और ये फिर दो में से, दो की चेन, एक दो, दो बार घुमाएंगे और फिर लास्ट वाले पे भी हम दो बार बनाएंगे। दो में से निकाल के फिर दो में से और ये फिर दो में से, दो बार घुमाया, फिर इसी में बनाएंगे हम दो में से, दो में से और ये फिर दो में से। इस तरह से हमें हर ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर दो बार ट्रिपल क्रोशिया बनाना है और बीच में दो की चेन। अब हम आगे जाने के लिए के ऊपर चार की चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। चार की चेन बनाई, एक बार धागा लपेटेंगे और इस जाली को छोड़ के दूसरी वाली जाली में हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। और अब हम तीन की चेन बना के और इसमें ड-, तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसी तरह से हम अपनी रो कंप्लीट करेंगे। यहाँ हमने डबल क्रोशिया कहे तीन बार, तीन की चेन, तीन डबल क्रोशिया, तीन की चेन, तीन डबल क्रोशिया और यहाँ चार की चेन और दो दो हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाए एक एक के ऊपर। तो ये हमारे पांच जोड़े हो गए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर हमने चार की चेन बनाई है और फिर यहाँ तीन डबल क्रोशिया बना दिए हैं। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब ये जो हमारी चेन जा रही है इस पे हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। इस तरह से एक बार और स्लिप स्टिच करेंगे। अब इस जाली में अब हम इसके ऊपर तीन की चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन की चेन बनाई और इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो धागा घुमाया और इसी में बनाएंगे हम एक, दो। ये हमने दो डबल क्रोशिया बनाए, एक हमारी चेन हो गई तो ये तीन हो गए। अब हम तीन की चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन की चेन बनाई और अगली जाली में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। अब फिर तीन की चेन, एक, दो, तीन, एक चेन और चार। ये चार की चेन हो गई हमारी। अब हम दो बार धागा लपेटेंगे, एक, दो, और ये जो ट्रिपल क्रोशिया बना हुआ है इसके ऊपर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे।
दो में से निकाला, दो में से निकाला और फिर दो में से निकाला। अब हम दो बार फिर लपेटेंगे और फिर इसके बीच में हम बनाएंगे। दो बार निकालेंगे, फिर दो बार निकालेंगे और फिर दो बार निकालेंगे। अब फिर दो बार लपेटेंगे और तीसरा भी हम इसी में बनाएंगे। दो में से निकाला, दो में से और फिर दो में से, तो ये हमारे तीन हो गए। अब हम दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बनाई और दो बार लपेटा धागा और इसके ऊपर हम अगले वाले के ऊपर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो में से निकाला, दो में से और फिर दो में से, फिर दो बार लपेटेंगे, फिर इसके बीच में बनाएंगे, दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे और दो बार लपेटेंगे हम और फिर इसी में बनाएंगे हम। दो में से निकाल के, दो में से और फिर दो में से। इसी तरह से हमें इनके ऊपर तीन तीन बनाने हैं। मैंने ये दो ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर तीन ट्रिपल क्रोशिया बनाए और फिर दो की चेन, फिर दो के ऊपर तीन बनाए और दो की चेन। इसी तरह से मैंने यहाँ आ गई हूँ मैं, यहाँ से आगे बनाते हैं फिर। अब मैं दो की चेन बनाऊंगी, एक दो, दो की चेन बनाई, धागा घुमाया और इस जाल, इस जाली को छोड़ के इस जाली में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन बार। एक दो तीन और एक दो तीन की चेन बनाएंगे और इसमें हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरह से हम अपने रो कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम आगे बनाते हैं। तो आगे बनाने के लिए हम दो बार लपेटेंगे इसको और ये जो हमारा ट्रिपल क्रोशिया बना हुआ है इसके बीच में बनाएंगे हम। इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बना दिया। अब दो बार फिर घुमाएंगे और इसी में बनाएंगे। दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे। एक बार और इसी में बनाएंगे दो में से निकाला, फिर दो में से निकाला और फिर दो में से निकाला। अब हम इसके ऊपर तीन की चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन की चेन बनाई और ये जो हमारे यहाँ दिख रहे हैं दो, इसमें हम लॉक कर देंगे इसको। इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। ये हमने लॉक कर दिया। अब हम दो बार घुमाएंगे धागा और अगले इसमें ट्रिपल क्रोशिया के बीच में तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, इस तरह से बनाएंगे हम। अब हम दो की चेन बनाएंगे, एक, दो और दो बार धागा घुमाएंगे और फिर इसके ऊपर, इसके बीच में हम तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो में से निकाला, दो में से और फिर दो में से, और फिर दो बार धागा घुमाएंगे, फिर दूसरा भी हम इसी में बनाएंगे, फिर धागा घुमाएंगे, फिर तीसरा भी हम इसी में बनाएंगे। और अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन की चैन बना के और इन दोनों में हम लॉक कर देंगे इसको स्लिप स्टिच के साथ और फिर दो बार लपेटेंगे और अगले वाले में हम तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो बार घुमाएंगे, एक बार और। इस तरह से हमें इसमें तीन इधर ट्रिपल क्रोशिया, तीन इधर और बीच में तीन की चैन बना के लॉक कर देंगे। इसी तरह से हमें यहाँ तक बनाना है और फिर इसके बीच में दो, अब हमने यहाँ तक बना दिया है। अब हम आगे बनाते हैं। दो की चैन बनाएंगे, एक, दो, दो की चैन बनाई, धागा घुमाया और इन दोनों के बीच की जाली में हमें तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन। ये तीन डबल क्रोशिया बना लिए हमने। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन की चैन बना के और ये जो हमारा ट्रिपल क्रोशिया बना हुआ है इसके बीच में हमें तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाना है, इस तरह से, इस तरह से बनाना है और अपना राउंड कंप्लीट करना है।
ये रो बन के हमारी तैयार हो गई है और बहुत ही सुंदर और प्यारा थालपोश लग रहा है। उम्मीद करती हूँ कि मेरे समझाने का तरीका आपकी समझ में आ गया होगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। Thank you.